हलो स्टुडेंट्स सी सैट के मैच क्लासेज में आपनों का स्वागत हैं आज अब लोग नंबर सिस्टम फोर क्लास में आएंगे जिसमें डिवीजबिल्टी टेस्ट के बारे में बताऊंगा एक बार मैं फिर यह कहना चाहता हूं यह क्लासेज सिर्फ सी सैट वालों के लिए एसे सी वालों के लिए एसे से फायदा होगा लेकिन कियोवल एसे सी वाले को इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़े करनी पड़ेगा इसलिए ध्यान रखिए इसक्लूसिब सी सैट और यूपी पीसिस या और अन्य कोई पीसिस ठीक है मैं उसी पॉइंट ऑब यू से उसी वा सकते हैं क्योंकि असान होता है और बाकी ऐसा नहीं है कि डिविजबिल टेस्ट पर कोई कुश्चन आएंगे ठीक है आए बहुत जल्द जल्दी से हम लों देके खतम करते हैं डिविजबिल बाइट टू से डिविजबिल ठीक है डिविजबिल बाइट टू जब भी आप वीडियो देखिएगा स्क्रीन को थ्वासा ब्लॉड करके जूम करके देखिएगा तो चीजे साब देखेंगे डिविजबिल बाइटू किसी भी नंबर के अगर अंत में यानि यूनिट प्लेस पे जीरो या कोई इवेन नंबर हो 5, 6, 7, 3, 8, 2, 9, 8, 0, 3, 3, 4, यह सब नंबर है इसमें कौन सा नंबर 2 से डिविजबिल है तो इसका यूनिट प्लेस का मतलब होता है यह पहला प्लेस यूनिट प्लेस किसी भी नंबर का यह पहला प्लेस ठीक है इसमें हमने कहा इवेन नंबर हो या जीरो हो इसमें सगर नंबर 2 से डिवाइड होगा यहां देखिए साथ है न तो इवेन है और है और हमने कहा था 1, 3, 5, 7 और है साथ है यानि इवेन नहीं है जीरो तो है नहीं दुस नंबर इस नॉट डिविजबिल बाई 2 ठीक है यहां पर देखिए इवेन नंबर है टू इसे इवेन नंबर द यहां फाइवे इस दिया हो, इस दिविजबिल बाई 2 है, ऑबिचली unit place देखना है unit place पर 6 है, यह even नंबर है यह अजल देखना है यह यह आपका होगे यह 2 की दिविजबिल टेस है, त्री की दिविजबिल टेस्ट आपको देखना है, d i, v i, s, i will be divisible by 3, देखिए इस अगर कोई नंबर है, यह, sum of the digit, हमने कहा था, digit और नंबर में difference, digit इसमें कौन कौन से नंबर है, three digit है, वह एक digit यह है, एक digit यह है, एक digit यह है, हमारा number system के पहले class में हमने कहा था, digit और numbers में difference, digit क्या है, यह, if the sum of the digit, यहने कि इन digit का सम देखना है, यहने कि three plus one plus five, किता हुआ, this is nine, and nine is, since nine is divisible by three, therefore the whole number is divisible by three, ठीक है, अगर हम करते है, अब यह क्या three से divisible है, क्या करना पड़ेगा, sum of the digit देखना पड़ेगा, sum of the digit, क्या है, two plus two plus three, क्या हुआ, seven, seven is, seven is not divisible by three, therefore this number is not divisible by three, ठीक है, अब यह, अब इसमें फिर देखना है, sum of the digit is divisible by three, देखते हैं, four plus four plus four, one, four plus four plus one, nine, since nine is divisible by three, therefore whole number is divisible by three, definition दिया होगा, बुक में देख लीजेगा, sum of the digit is divisible by three, therefore the number is divisible by three, divisible by four, यह आपको याद रखने है, क्योंकि इससे आपको calculation हीजी हो जागा, माल यह number दिया हो, अब आप three से divide करके देखेंगे, कि यह, कि divisible है कि नहीं, तो उसमें ज्यादा समय लगेगा, यहाँ पर आप आ रहा, इसली जो लिए, two plus two, four, three plus three, seven, seven is not divisible by three, therefore this number is not divisible by three, तो आप इसली, अपने calculation को और जल्दी कर सकते हैं, divisible by four, इसमें है, if the last two digit, देखेंगे बार बार यह, digit word आ रहा है, मैं digit और number में difference अपने पहले lecture में बता था, if the last two digit is divisible by four, then the number is divisible by four, जैसे आप माल लिए कोई number देते हैं, last two digit, last two digit यह है, ठीक है, if the last two digit is divisible by four, then whole number is divisible by four, since twenty is divisible by four, therefore this whole number is divisible by four, यह हो गया, यानि यह number पूरा four से डिवाइट हो जाएगा, अगर माल लिए है, यह, अब करना last two digit, last two digit क्या है, 0, 4, 0, 4 is divisible by four, therefore the whole number is divisible by four, अगर माल लिए को ऐसे देता है, ऐसा कोई दिया है, यहाँ फिर last two digit, last two digit यह है, और यह last two digit, 4 से divisible नहीं है, ठीक है, 14 is not divisible by four, this 14 को देखना है, 14 is not, यहाँ 0, 4 को देखना था, यहाँ पर 20 को देखना था, since 14 is not divisible by four, therefore this whole number is not divisible by four, तो इसका यहाँ पर implementation है, अब हम देखते हैं, इसको इसके इसके इन सॉटने लिजे, two का हो गया, three का हो गया, four का हो गया, अब हम देखते है, five, five का, five का है, भी बहुत इजी है, if the, five का है, d i, v i, s i, v i, divisible by five, five का है, if the unit, if the unit, if the unit place is zero और five, then number is divisible by five, जैसे माल यह देता है, unit place पहला place, अगर यहाँ पे five हो या zero हो, तो पूरा number five से divide हो जाएगा, जैसे हम देते हैं, यह भी five से divide हो जाएगा, क्योंकि इसका unit place जो है, यह, हमने कहा था, unit place zero या five हो, तो पूरा number five से divide हो जाएगा, ठीक है, अगर माल लिए कोई ऐसा number हो, five, five, one, तो इसका unit place के आँवा, one, one five से divide नहीं, इसलिए पूरा number five से divide नहीं होगा, divisible by six, ठीक है, divisible by, divisible by six, six का number है, if the number is divisible by both, किससे, two and three, यानि अगर कोई number two और three दोनों से divide हो रहा हो, तो वो, तो ही वो six से divide होगा, जैसे अगर हम माल लिए काते है, six, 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 one, अब six, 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 one के लिए है रहा हो क्या करना था, कि पहले तो two और three दोनों से divide होना चाहिए, two से divisible, divisible test का था, कि unit place पे zero हो, या even number हो, यहाँ पे ना तो zero है, ना तो even place है, तो यह number आपका two से divide नहीं होगा, अब माल लिए हम कहते है, three, three, one, six, अब देखिए, यह divide हो, यह six से divisible है कि नहीं, unit place पे पहले तो two से होना चाहिए, फिर three से, दोनों से होना चाहिए, two से unit place पे zero हो या even हो, even है, six is an even number, ठीक है, since therefore this number is divisible by two, अब देखना है, यह three से भी divisible है कि नहीं, three से divisible के लिए क्या करना था, sum of the digit is divisible by three, sum of the digit देखिए, three plus three, six, plus one, plus six, three plus three, six, total क्या हुआ, 13, and 13 is not divisible by three, therefore this whole number is not divisible by three, अब देखिए, देते हैं, अब एक देख लिए जा कट जा है, यह, अब देखिए, इसको देखिए, यह six, आपका six से divisible है कि नहीं, पहले unit place पे, क्या होना चाहिए, zero या event, event number है, two से divisible के लिए, नहीं two से तो हो गया, अब three के लिए, sum of the divisible, तो गया हुआ, sum देखते हैं, three plus, यही करना है, क्या हुआ, 15 आएगा, ठीक है, छे, चार, दस, पाच मंदा, 15 हो गया, since 15 is divisible by three, ठीक है, three five जाब 15 होता है, यह अब क्या है, two से भी divisible है, और three से भी divisible है, therefore the whole number is divisible by six, अब देखिए, एक divisibility test seven का आता है, उत्वा सा complicated है, तो उसके लिए, चुकि हमने कहा कि calculation में help के लिए ज़रूरत है, तो उसको आप, जितना में आप उसमें check करने मिलाएंगे, लगाएंगे, कि seven से divisible है की नहीं, उतने में आप seven से divide करके देख लेंगे, आपको इजली आप उहां से निकल जाएंगे, ठीक है, टेस्ट को चेक करने में इतना समय लाएगा, उतने दिर में आप मान लिए एक से, उतने दिर में साथ से आप divide करके देख लेंगे, ठीक है, कि ये कट रहा है के नहीं, ठीक है, तो seven का छोड़ दीजे, eight का, फिर eight का देखते है, divisible by, by eight, eight का है, यहाँ पर ध्यान रखी है, four और eight में difference है, four में था last two digit, और eight देखें, वीडियो चल लएए, और eight में है, कि last three digit is divisible by, last three digit is divisible by eight or not, last three digit का मतलब मान लिए कोई बड़ी संख्या है, यह आप बहुत बड़ी संख्या के लिए बता रहे हैं, लिए लिए आपको इतनी बड़ी संख्या मिलेगी नहीं, क्योंकि, आप देखें, last three digit क्या का, यह, यह अब आपको देखना है कि eight से divisible है की नहीं, eight से है, eight बंजा eight, eight टू जा 16, यह पूरे number eight से divide हो रहा है, इसलिए यह पूरा number eight से divide होगा, अगर हम कहते हैं, ठीक है, अब last three digit देखना है, यह last three digit हो गया, यह तो कट गया, eight बंजा eight, ठीक है, और eight टू जा 16, यह 15 नहीं कटेगा, यह चुकि, यह तीन digit eight से divide नहीं हो रहा है, इसलिए यह पूरा number eight से divide नहीं होगा, तो इसके लिए क्या है, last three digit, last three digit, is, अगर last three digit eight से divide हो रहा है, तो पूरी संख्या eight से divide होगी, यह divisible by eight हो गया, अब divisible by nine देखते हैं, ठीक है, यहाँ पि उसी तरह, जैसे three में था, sum of the digit is divisible by nine, उसी तरह यहाँ है, sum of the digit is divisible by nine होना चाहिए, जैसे एकमाल लिए nine, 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 ठीक है, इसका sum कितना होगा, nine plus nine plus nine, यह चुकि, 27 is divisible by nine, therefore whole number is divisible by nine, अब हम देखते हैं, ठीक है, अब यह nine से divisible है की नहीं, देखिए, sum of the digit देखते है, nine plus one plus eight, यह 18 is divisible by nine, therefore the whole number is divisible by nine, इसमें है sum of the digit is divisible by nine, therefore number is divisible by nine, ठीक है, अब हम देखते हैं, divisible by ten, ten के लिए एक ही है, अगर unit place पर zero हो, तो number divisible by ten होगा, अगर माल लिए divisible by, by ten, तो, if the unit place, is zero, ठीक है, माल लिए कोई संख्या है, unit place पर zero है, तो संख्या, ten से divisible है, unit place पर zero नहीं है, माल लिए कोई संख्या है, unit place पर zero नहीं है, संख्या ten से divide नहीं होगी, unit place पर zero होते ही, संख्या ten से divide होगी, अब most important, divisible by 11, कभी कभी इसमें कैसे आएंगे ओभी मैं बताऊंगा ठेक है इसमें लिखिए दिफरेंस बिट्विन दिफरेंस बिट्विन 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 प्रौद्विन प्रौद्विन दिफरेंस बिट्विन छिवी हैं रप्रौद्विन बिट्विन by 11 क्या मूला है the difference between the sum of the digit at event place and odd place is divisible by 11 the number is divisible by 11 कैसे समझे अगर कोई number दिया है A A, B, C D, E, F आप किधर से मिलेगे चल सकते हैं हम इधर से लेगे चलते हैं इधर से मिले सकते हैं event odd की बात कर रहा है देखिए इधर से event लेंगे इधर से ले या इधर समाली एक और बढ़ा ले F, G ठीक है अब इधर से लेंगे तो event कुछ और लग आएगा इधर से लेंगे तो event किधर से आप किधर से भी ले सकते हैं कोई इस पर restriction नहीं है हम इधर से लेते हैं ठीक है हमने कहा sum of the digit and event place event, odd, odd बेकार odd का मतला हमने कहा इसको odd पहला, first, three five और यह odd है और even यह सब even हो गया even यह सब even place हो गया ठीक है? तो यह आपका दूसरा इधर से दूसरा चौथा और सेक्टरा second, fourth and sixth आपका event हो गया sum of the digit and event place event place के digit कौन कौन से है? f, d और b, यानि f plus d plus b, यह होगा sum of the digit at even place और sum of the digit at odd place के आदर difference, इनका difference लेना है कि ग, e, c, a g, e, c, sorry, g plus e, plus c, plus a, इन दोनों का अगर difference 11 से divide हो रहा है तो पूरी संख्या 11 से divide हो जाएगी, ठीक है? यह हमारा basic rule है, इसी को समझेगा, आप event और हमने का sum of the difference between the sum of the digit at even place, अब even place आप इधर से भी ले सकते थे और इधर से भी कोई दिक्कत नहीं है, solve हो जाएगा अब हम एक छोटा सा question देते हैं example में, समझेगा, जैसे आपको पता है, यह 11 से divisible है अब इसमें हम देखते हैं, sum of the digit at even place इधर से चल ले है, तो even place क्या हुआ? पहला 2 पहला 2 हा गया, तो 2 का और तो कुछ दूसरा है यह यह कुछ है नहीं तो 2 लिख लिया, अब difference between sum of the digit at odd place odd place क्या हुआ? पहला और तीसरा यानि 1 पहले पर 1 है और तीसरे पर भी 1 है, 1 प्लस 1 तो यह क्या हुआ? 2 माइनस 2, that is 0, since 0 is divisible by 11, therefore the whole number is divisible by 11, और आपको पता है, 11, 11 11, 11, 11, 11, 11, 11, 11 11 times multiply करेंगे, तो 121 आ जाएगा, ठीक है? तो यह हो गया, अब एक और दूसरा, जैसे आप यह question कैसे आ सकते? इसमें, इसको पहले खीच लिजी, skin shot हम, अब देखिए, अगर आप यह question कैसे आ सकते? जो छोटे से question, यह भी pieces में कभी कभी है, पैट्र अगर में expected है, जैसे अगर हम कर दे 3, 1, 5, 6 X 2, अब यहाँ X की सबसे छोटी value क्या हो? the small देखते है भी होगा के नहीं क्योंकि मैं यह से x की सबसे छोटी, smallest x की सबसे smallest value क्या हो? जिससे की पूरा number 11 से divide हो जाए, देखते है possible के नहीं? चलिए हमारा क्या दा? sum of the digit at even place even place में क्या होगा? यह हो गया, दूसरा चौथा और 6 इसका sum क्या होगा? 3 plus 5 plus x यह हुआ, minus sum of the digit at odd place odd place पे क्या है? 2 plus 6 plus 1 ठीक है, यह क्या हो गया? 5 plus 3, 8 plus x minus 6 9, यह हो गया? 9 अब इसको अगर आप solve करें तो क्या हो जाएगा? 8, यह हो गया, 8 plus x, minus 9